नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपिके अपने इस यूटूब चैनल इंडियन स्टोडियो में तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आखिर का टाइगर श्रॉफ ने पागी तरी का आगास कर दिया है जी हाँ दोस्तों 21 जुलाई 2019 से पागी तरी की शूटिंग शुरू हो चुकी है और इस फिल्म के डिरेक्टर एहमद खान ने शूटिंग लोकेशन पर काम भी शुरू कर दिया है और साथ यहां फिल्म का पहला टेक भी ले लिया गया है जिसकी एक पिक्चर हमें हाली में देखने को मिली वही दोस्तों बागी तरी के शुटिंग लोकेशन से फिल्म के डिरेक्टर एहमद खान की दो ताजा तस्विरे सामने आई है और यहां इन पिक्चर्स में हमें फिल्म का शुटिंग लोकेशन भी देखने को मिल रहा है और इन तस्विरों को देख यह साफ कहा जा सकता है कि बागी तरी का लोकेशन जैसा बताया गया था ठेक वैसा ही है यानि दोस्तों सुखा और डेजर्ट टाइब का और दोस्तों फिल्म के मेकर्स ने कुछ दिनों पहले ये रिवील किया था कि इस बार बागी तरी के आक्शन सीन्स को डेजर्ट में फिल्माया जाएगा और इन रेगिस्तानी इलाकों में आपको टाइगर श्रोफ आतंकवादियों से फिरते दिखेंगे वही दोस्तों आपको बता दे कि बागी तरी के शूटिंग के शुरुवात जॉर्जिया में की गई थी और दोस्तों फिल्म के शूटिंग लोकेशन की ये दस्वेरे जो हमें हाली में देखने को मिली वो सर्विया की है जहां पर बागी ध्री के लिए एक आलिशान सेट तयार किया जाएगा वही दोस्तों फिल्म के बागी लोकेशन की अगर बात करें तो इस बार इस फिल्म को मरोको, तर्की, सर्विया और एजिप्ट जैसे खुबसूरत देशों में शूट किया जाएगा और दोस्तों फिल्म के टेम ने इन सभी देशों में जाकर फिल्म के शूटिंग लोकेशन को फाइनल कर दिया है साथ ही दोस्तों यहां अमत खान का कहना था कि बागी थ्री, बागी टू के मुकाबले पूरी तरह से अलग होगी और इस बागी फिल्म के अक्शन का लेवल काफी जादा ग्रैंड होने वाला है वही दोस्तों हाली में टाइगर शौक ने हमें बताया था कि आपको बागी थ्री में बागी टू के मुकाबले तस गुना जादा अक्शन देखने को मिलेगा और इस फिल्म के अधिकतर अक्शन सीन्स को रेगिस्तानी इलाकों में फिल्माया जाएगा लेकिन दोस्तों फिलाल तो यहां पहली बार हमें बागी तरी के शुटिंग लोकेशन की एक पिक्चर देखने को मिली और अब बहुत जल हमें बागी तरी के सेट से ताइगर शुट की तस्विरे भी देखने को मिलने वाली है तो ताइगर शुट के तमाम फैंस आप बताईए कि आप ताइगर की फिल्म बागी तरी के लिए कितने एकसाइटेड है जरूर शेर कीजिए अपती राई कमेंट सेक्शन में और दोस्तो साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेर करना ना भूले और बॉलिवूड की लेटिस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए इंडियन स्टोड यूटॉब चैनल को जैहें